कर्मचारियों की वेतनमान संबंधी मांगों के संबंध में लिए गए निर्णय विज्ञप्ति। राज्य कर्मचारियों की वेतनमान संबंधी मांगों के संबंध में प्रमुख शासन सचिव, वित्त की अध्यक्षता में गठित समिति की सिफारिशों को दृष्टिगत रखते हुए राज्य सरकार द्वारा लिए गए निर्णयों के प्रमुख बिंदु। प्रेस विज्ञप्ति कर्मचारियों की वेतनमानों संबंधी मांगों का समाधान करते हुए राज्य सरकार द्वारा वेतनमान संशोधन के आदेश जारी कर दिए गए हैं। इन आदेशों से मंत्रालयिक कर्मचारियों के साथ साथ चतुर्थ श्रेणी एवं अधीनस्थ सेवाओं के कर्मचारियों तथा कई अन्य संवर्गों के वेतनमानों एवं पदोन्नति अवसरों में भी बढ़ोतरी की गई है। मुख्यमंत्री जी द्वारा राज्य सेवाओं में पदोन्नति के अधिक अवसर देने संबंधी बजट में की गई घोषणा के अनुसरण में भी विभिन्न राज्य सेवाओं में भी वेतनमानों में संशोधन करते हुए अतिरिक्त पदोन्नति के अवसर प्रदान किए गए हैं। मुख्यमंत्री जी के निर्देशानुसार कर्मचारियों की वेतनमानों से संबंधित मांगों पर विचार कर सिफारिशें करने हेतु प्रमुख शासन सचिव वित्त की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था। इस समिति में वित्त सचिव, बजट, नोडल अधिकारी, चौदहवां वित्त आयोग प्रकोष्ठ एवं कार्मिक विभाग के प्रतिनिधि के रूप में उप सचिव कार्मिक को सदस्य बनाया गया था। समिति द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर वित्त विभाग द्वारा संबंधित अधिसूचनाएँ एवं आदेश जारी कर दिए गए हैं। इसी क्रम में पंचायती राज संस्थाओं, शहरी स्थानीय निकायों तथा कार्यप्रभारित कर्मचारियों के समकक्ष संवर्गों के वेतनमानों में भी संशोधन करने का निर्णय लिया गया है, जिनके शीघ्र आदेश जारी किए जाएँगे। वित्त विभाग द्वारा जारी सभी आदेश दिनांक 1 जुलाई 2013 से प्रभावी किए गए हैं। वित्त विभाग द्वारा जारी किए गए आदेशों एवं अधिसूचनाओं के अनुसार कर्मचारियों के वेतनमानों में किए गए संशोधनों से विभिन्न संवर्गों को निम्नानुसार लाभ प्राप्त होगा। केंद्र सरकार की तर्ज पर 15 पे बैंड को समाप्त कर पे बैंड एक स्वीकृत किया गया है। इसका मुख्य लाभ चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी संवर्ग को प्राप्त होगा, जिनके मूल वेतन में 850 रुपये तक की बढ़ोतरी होगी। पूर्व में 15 पे बैंड 4750 से 7440 था, जिसके स्थान पर अब पीबी एक पाँच हजार दो सौ से बीस हजार दो सौ स्वीकृत किया गया है एवं ग्रेड पे भी 1300 के स्थान पर 1700 रुपये स्वीकृत की गई है। इन संशोधनों के परिणामस्वरूप चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों के साथ साथ एक एस पे बैंड में वेतन प्राप्त कर रहे अधीनस्थ सेवाओं के कर्मचारियों को भी लाभ मिलेगा। मंत्रालयिक कर्मचारियों के पदनामों में भी परिवर्तन किया गया है। कनिष्ठ लिपिक का पदनाम लिपिक ग्रेड टू, वरिष्ठ लिपिक का पदनाम लिपिक ग्रेड वन, कार्यालय सहायक का पदनाम कनिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी तथा कार्यालय अधीक्षक का पदनाम परिवर्तित कर प्रशासनिक अधिकारी किया गया है। इसके साथ ही अधीनस्थ विभागों में वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी का पद भी स्वीकृत किया गया है। कनिष्ठ लिपिकों की ग्रेड पे उन्नीस सौ रुपये से बढ़ाकर दो हज़ार चार सौ रुपये एवं वरिष्ठ लिपिकों की ग्रेड पे दो हज़ार चार सौ रुपये से बढ़ाकर दो हज़ार आठ सौ रुपये की गई है। प्रत्येक विभाग में मंत्रालयिक संवर्ग के 12 प्रतिशत पद प्रशासनिक अधिकारी के तथा 6 प्रतिशत पद वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी के रखना निर्धारित किया गया है।
उन्नीस सौ रुपये ग्रेड पे प्राप्त करने वाले कर्मचारियों को 2400 रुपये की ग्रेड पे स्वीकृत करने के फलस्वरूप कनिष्ठ लिपिकों के साथ साथ पुलिस कांस्टेबल्स एवं पटवारी तथा समकक्ष पदों के कर्मचारियों के मूल वेतन में भी 500 रुपये की बढ़ोतरी होगी एवं पदोन्नति अथवा एसीपी मिलने के परिणामस्वरूप उच्च ग्रेड पे प्राप्त होंगी। 2400 रुपये ग्रेड पे प्राप्त करने वाले कर्मचारियों को 2800 रुपये की ग्रेड पे स्वीकृत की गई है। इस संशोधन से सूचना सहायक सहायक radiographer, junior draughtsman, pump operator grade एक, health worker female, electrician grade एक, पशुधन सहायक, लेबोरेटरी टेक्नीशियन इत्यादि को लाभ होगा। ग्राम सेवकों को पटवारियों के समान विशेष भत्ता स्वीकृत किया जाएगा। इस संबंध में आवश्यक आदेश पंचायती राज विभाग द्वारा जारी किए जाएँगे। पूर्व में भटनागर समिति की सिफारिशों के अनुसरण में 4200 रुपये की ग्रेड पे प्राप्त करने वाले कर्मचारियों को 4600 रुपये की ग्रेड पे स्वीकृत की गई थी। वित्त विभाग द्वारा जारी आदेशों के अनुसार अब इन सभी कर्मचारियों को 4600 रुपये की ग्रेड पे के स्थान पर 4800 रुपये की ग्रेड पे स्वीकृत की गई है। इसके अतिरिक्त वर्तमान में 4800 रुपये की ग्रेड पे प्राप्त करने वाले सभी कर्मचारियों को 5400 रुपये की ग्रेड पे स्वीकृत की गई है। इस निर्णय के परिणामस्वरूप अनेकों संवर्गों के कर्मचारियों एवं अधिकारियों को एसीपी के रूप में 5400 रुपये की ग्रेड पे प्राप्त हो सकेगी। लेखाकार एवं सहायक लेखाधिकारी के पदों का पदनाम परिवर्तित कर क्रमशः सहायक लेखाधिकारी ग्रेड टू एवं सहायक लेखाधिकारी ग्रेड वन निर्धारित किया गया है। ये भी निर्णय लिया गया है कि जिन कनिष्ठ लेखाकारों ने 1988 या इससे पूर्व कार्यग्रहण किया था तथा जो लेखाकार के पद पर पदोन्नत हो चुके हैं, उन्हें सहायक लेखाधिकारी के पद पर पदोन्नति प्रदान करने हेतु आवश्यकतानुसार पद सृजित किए जाएँगे एवं अनुभव में शिथिलता भी प्रदान की जाएगी। कार्य प्रभारित कर्मचारियों को पदोन्नति के अवसर प्रदान करने के उद्देश्य से इस कैडर को डाइंग कैडर घोषित करने के परिणामस्वरूप 17 फरवरी उन्नीस से अब तक समाप्त किए गए उच्च पदों को दृष्टिगत रखते हुए पदोन्नति के अवसर प्रदान करने के उद्देश्य से आवश्यकतानुसार उच्च पद सृजित करने का निर्णय लिया गया है। ऐसे हेल्पर्स जो स्टोर मुंशी हेतु आवश्यक योग्यता रखते हैं तथा दिनांक 1 अप्रैल 2013 को स्टोर मुंशी का कार्य कर रहे थे, उन्हें स्टोर मुंशी के पद पर पदोन्नत किया जाएगा। प्रबोधक की ग्रेड पे 2800 रुपये के स्थान पर 3600 रुपये एवं वरिष्ठ प्रबोधक की ग्रेड पे 3600 रुपये के स्थान पर 4200 रुपये संशोधित करने का निर्णय लिया गया है। अध्यापक के पद की ग्रेड पे दिनांक 1 जुलाई 2013 से 3600 रुपये निर्धारित किए जाने के फलस्वरूप प्रथम एसीपी के रूप में अध्यापकों को 4200 रुपये की ग्रेड पे देय होगी। चिकित्सा अधिकारियों को स्वीकृत डीएसीपी में रही तथाकथित विसंगतियों के निराकरण हेतु वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारी, मय दंत चिकित्सक एवं उप मुख्य चिकित्सा अधिकारी, कनिष्ठ विशेषज्ञ एवं समकक्ष पदों के लिए दिनांक 11 जुलाई 2011 से निम्नानुसार सेवावधि के आधार पर अपवाद अनुमत करने का निर्णय लिया गया है, जिसके संबंध में शीघ्र आदेश जारी किए जाएँगे।
समस्त चिकित्सा अधिकारियों एवं चिकित्सक शिक्षकों को जो क्लिनिकल पदों पर कार्य कर रहे हैं, उन्हें यह विकल्प दिया गया है कि वे यदि प्रैक्टिस नहीं करना चाहें तो उन्हें नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंस एनपीए स्वीकृत किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि मूल वेतन के 25 प्रतिशत की दर से एनपीए देय है, जिसकी गणना भत्तों एवं पेंशन के लिए भी की जाती है। चिकित्सा अधिकारियों एवं सीनियर डिमॉन्स्ट्रेटर्स एमडी अथवा एमएस की योग्यता के आधार पर तीन अतिरिक्त वेतन वृद्धियाँ स्वीकृत करने के आदेश जारी किए गए हैं। सहायक रेडियोग्राफर्स की ग्रेड पे 2400 रुपये के स्थान पर 2800 रुपये निर्धारित की गई है। सहायक रेडियोग्राफर रेडियोग्राफर, वरिष्ठ रेडियोग्राफर एवं सुपरिंटेंडेंट रेडियोग्राफर का विशेष वेतन 500 रुपये से बढ़ाकर 1000 रुपये किया गया है। सहायक रेडियोग्राफर से रेडियोग्राफर के पद एवं रेडियोग्राफर से वरिष्ठ रेडियोग्राफर के पद पर पदोन्नति हेतु पाँच वर्ष के स्थान पर दो वर्ष का अनुभव निर्धारित किया जाएगा। रेडियोग्राफर्स तथा वरिष्ठ रेडियोग्राफर्स को पदोन्नति के अवसर प्रदान करने की दृष्टि से जिला चिकित्सालयों में एक एक तथा चिकित्सा महाविद्यालयों में तीन तीन पद अधीक्षक रेडियोग्राफर के पद सृजित करने का निर्णय लिया गया है। इसके साथ ही लेब टेक्नीशियन संवर्ग को देय विशेष वेतन की दरें 300 एवं 150 रुपये के स्थान पर क्रमशः 500 एवं 250 रुपये संशोधित की गई है। इसके अतिरिक्त रेडियोग्राफर्स एवं डाकरूम सहायकों को नर्सिंग कर्मियों के समान वर्दी देने का निर्णय लिया गया है। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग तथा चिकित्सा शिक्षा विभाग से संबंधित लेब टेक्नीशियन एवं रेडियोग्राफर्स संवर्गों को 250 रुपये प्रतिमाह मेस अलाउंस स्वीकृत किया गया है। आयुर्वेद, यूनानी एवं होम्योपैथिक विभाग के नर्सिंग स्टाफ तथा एएनएम को क्रमशः तीन सौ रुपये तथा 150 रुपये प्रतिमाह का विशेष वेतन स्वीकृत किया गया है। चिकित्सा विभाग के अंतर्गत कार्यरत हेल्थ वर्कर फीमेल एएमएम की ग्रेड पे 2400 रुपये से बढ़ाकर 2800 रुपये की गई है तथा इनका एवं लेडी हेल्थ विजिटर का मेस अलाउंस 600 रुपये बढ़ाकर 800 रुपये किया गया है। चिकित्सा विभाग के nursing superintendent, nursing tutor, nurse चार, पाँच grade two, public health nurse एवं डिस्ट्रिक्ट पब्लिक हेल्थ नर्स को देय mess nurse allowance including nursing allowance की वर्तमान एक हजार रुपये प्रतिमाह की दर को संशोधित कर बारह सौ रुपये प्रतिमाह निर्धारित किया गया है। नर्सिंग स्टाफ को समुचित पदोन्नति अवसर उपलब्ध कराने हेतु प्रशासनिक विभाग द्वारा कैडर रिव्यू किया जाएगा। विभिन्न अभियांत्रिकी विभागों के अधीनस्थ एवं राज्य सेवा के अधिकारियों की पदोन्नति में स्टैग्नेशन की समस्या दूर करने की दृष्टि से कैडर रिव्यू करने का निर्णय लिया गया है। पंद्रह पे बैंड समाप्त करने एवं न्यूनतम वेतनमान पीबी वन तथा ग्रेड पे सत्रह सौ रुपये निर्धारित करने के परिणामस्वरूप पेंशन एवं पारिवारिक पेंशन की न्यूनतम दर तीन हजार पच्चीस रुपये से बढ़ाकर तीन हजार चार सौ पचास रुपये संशोधित की गई है। परिणामस्वरूप न्यूनतम पेंशन प्राप्त कर रहे सभी पेंशनर्स एवं पारिवारिक पेंशनर्स की मूल पेंशन में चार सौ पच्चीस रुपये प्रतिमाह की बढ़ोतरी होगी। बजट घोषणा संख्या 275 के अनुसरण में राज्य सेवाओं के वेतनमानों की समीक्षा करते हुए अनेकों संवर्गों के वेतनमानों तथा पदोन्नति के अवसरों में बढ़ोतरी के साथ साथ उच्च पद सृजित करने का निर्णय लेते हुए संशोधित वेतनमानों के आदेश जारी कर दिए गए हैं।
राज्य सेवाओं में सीधी भर्ती से पे बैंड टू में चार हजार दो सौ रुपये की ग्रेड पे के वेतनमान में नियुक्त होने वाले अधिकारियों को इन संशोधनों के परिणामस्वरूप चार हजार आठ सौ रुपये की ग्रेड पे प्राप्त होगी तथा प्रथम ए सी पी के रूप में पाँच हजार चार सौ रुपये की ग्रेड पे प्राप्त हो सकेगी।